वहीं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल का बजट जहां पेश किया, जिसे सरकार और सरकार के मंत्रियों ने तो खूब सराहा, लेकिन विपक्ष को हिमाचल की बीजेपी सरकार का ये बजट, इस कार्यकाल का ये पांचवा और आखिरी बजट रास नहीं आ रहा है। आखिर ऐसा क्यों है, वो भी आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में।
साल चुनावी बात चुनावी, तो क्या अब की बार बजट भी चुनावी? ये सवाल इसलिए क्योंकि हिमाचल का बजट पेश होने के बाद विपक्ष कुछ इसी तरह की बात कह रहा है कि चुनावी साल में ये सिर्फ जुमलाबाजी है।
है जो आखिरी बजट या जो चीज़ समझते थे कि ये सरकार जो है इन मुद्दों को एड्रेस करेगी, वो कुछ नहीं है, इसलिए डायरेक्शन लेस है, सिर्फ जुमलाबाजी है, जुमलों पे खेल हो रहा है कि कुछ कुछ वर्गों को रियायतों से ज़्यादा इस बजट में कोई भी ठोस सोच हिमाचल के विकास की या हिमाचल को शिखर पे पहचाने का जो इनका नारा है हिमाचल में शिखर पर हिमाचल, ये है सिफर पर हिमाचल बढ़ाने का बजट।
लेकिन दूसरी ओर सरकार के मंत्री विपक्ष पर पलटवार करते हुए ये बता रहे हैं कि सरकार ने बजट में जो घोषणाएं की हैं वो पूरी होंगी और समय पर लागू होंगी।
क्या कांग्रेस वाले अजूबो जुमलों वाली बातें करते हैं? हमने कहा है कि हम आपके लिए एक मोबाइल एम्बुलेंस हर कॉन्स्टिट्यूंसी में देंगे। हर कॉन्स्टिट्यूंसी मतलब कि कांग्रेस की भी 23 कॉन्स्टिट्यूंसी है, उसमें 22 कॉन्स्टिट्यूंसी है, उनको भी हमने इंक्लूड करके बोला। क्या अगले 3 महीने में अगर वो एम्बुलेंस नहीं पहुंचेगी तो क्या हम विधानसभा क्षेत्र में जाने लायक रहेंगे? ये जितनी घोषणाएं हैं, these are all very practical. एक पंचायत के वार्ड मेंबर की तनख्वाह बढ़ी है, पंचायत के उप प्रधान की तनख्वाह बढ़ी है, पंचायत के प्रधान की तनख्वाह बढ़ी है, बीडीसी की तनख्वाह बढ़ी है, चेयरमैन जिला परिषद की बढ़ी है, वाइस चेयरमैन की बढ़ी है, बीडीसी के चेयरमैन की तनख्वाह बढ़ी है, वाइस चेयरमैन बढ़ी है। कि ये सब जो लोग हैं ये पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, यानी they are in thousands. पूरे प्रदेश का अगर इकट्ठा किया जाए तो हजार बहुत बड़ी संख्या है। इन सब की आज घोषणा कर दी, क्या मतलब कांग्रेस का बोलना है मतलब कि अगले एक साल हम इसकी एक फूटी कौड़ी नहीं बढ़ाएंगे क्या? ये सब इनप्रैक्टिकल बातें हैं।
वहीं विधानसभा में सीपीआईएम के एकमात्र विधायक लेकिन अपनी बात मुखरता से रखने वाले राकेश सिंघा ने भी बजट को लेकर कई सवाल उठाए और इस बजट को चुनावी वर्ष में लोगों को लुभाने वाला बताया।
जो आपने कह दिया कि ये देंगे, आंगनवाड़ी को देंगे, मिड डे मील को देंगे, पंचायत चौकीदार को देंगे, है ना, ऐसे में ये स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के अध्यापकों को देंगे, और से बहुत से गिने हैं। आप अंडरटेकिंग ले, यहाँ पर आप 1 अप्रैल से देंगे। मेरा तजर्बा है, मैं तो बहुत यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में इन हिस्सों के मैं मुद्दे उठाता रहा हूँ। ये 1 अप्रैल से नहीं आता, ये नोटिफिकेशन जुलाई में होगी, अगस्त से मिलेगा। वो पीरियड वो जो है वो क्या कहते हैं कट जाता है, जो 1 अप्रैल से होना चाहिए वो होता नहीं है। ये चुनाव की दृष्टि से ये बजट को पेश किया है, और चुनाव की दृष्टि से क्योंकि आपने लोगों को लुभाना है।
हालांकि सरकार का कहना है कि चुनावी आधार पर नहीं बल्कि मानवीय आधार पर बहुत से फैसले लिए गए हैं और प्रदेश के हर वर्ग के लिए इस बजट में कुछ न कुछ बात कही गई है।
बुजुर्गों के लिए 70 वर्ष की आयु को 60 वर्ष कर दिया है, तो कहाँ जी आपको लग रहा है कि ये जो घोषणा है इसको हम चुनावों के साथ जुड़कर कर रहे हैं। मानवीय आधार के ऊपर बहुत से फैसले लिए गए हैं। मानवीय आधार के ऊपर मानवीय दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो छोटे वर्ग के लोग हैं, चाहे वो कर्मचारी हैं, चाहे हमारे बेरोजगार हैं, सब लोगों के लिए कोई ना कोई बात इस बजट में कही गई है। और इतना बड़ा हाइक आज तक नहीं हुआ। जो छोटे छोटे वर्गों के लिए पैसा बढ़ाया गया है, इससे बड़ा हाइक आज तक जो पिछली जब भी आप विधानसभा का कोई आप बजट का कॉपी खोल के देखेंगे तो इतना बड़ा कभी नहीं हुआ। मैं तो ये कहूंगा सचमुच में जो बजट है हिमाचल प्रदेश के आम व्यक्ति का बजट है।
ये आम आदमी का बजट है, हिमाचल प्रदेश के आम व्यक्ति का बजट है और इस बजट से न केवल हिमाचल प्रदेश के आम व्यक्ति को राहत मिलेगी, हिमाचल प्रदेश विकास में भी बहुत आगे बढ़ेगा। जहां तक बिजली की बात है, बिजली में हमने पहली बार हिमाचल प्रदेश में 0 से 60 यूनिट बिजली के हमने जीरो बिल के दिए हैं। जिसका 60 यूनिट से कम बिल आएगा उसका कोई भी पैसा नहीं लगेगा। 61 से 125 यूनिट तक हम 1 रुपया प्रति यूनिट बिजली का बिल लेंगे। 125 यूनिट का जो बिल है वो 180 रुपये प्रति मंथ महीना बनता है। 38,000 हिमाचल प्रदेश में सिंचाई के ट्यूबवेल है। पहले हमने 1 रुपया से 50 पैसे प्रति यूनिट किया था, अब हमने 30 पैसे यूनिट प्रति यूनिट कर दिया है। इसलिए जो कांग्रेस के हमारे मित्र कहते हैं वो यही कर सकते हैं, इस बजट की प्रशंसा नहीं कर सकते। वो कहेंगे ये खोखला बजट है, चुनावी बजट है। हमने चुनावी बजट को देख के ध्यान में ये बातें नहीं की, हमने आम आदमी।
बहरहाल सरकार अपने इस आखिरी बजट की सराहना कर रही है, तो वहीं विपक्ष आरोप लगा रहा है कि बजट चुनावी है। अब ये बजट कितना चुनावी है और कितना सराहनीय, इस पर साल के आखिर में होने वाले चुनाव के जरिए जनता खुद मुहर लगाएगी और वो मुहर जिसके पक्ष में होगी उसी की बात भी सही होगी, क्योंकि जनता का फैसला ही सर्वोपरि है। अरुण उनियाल, शिमला, Khabrain Abhi Tak.